कुछ ऐसे Bikes जिनका वेट हम लोग कब से कर रहे हैं और ऐसे टोटल पाँच बाइक मैंने लिस्ट के अंदर इंक्लूड किए हैं। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? एंड आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ upcoming bikes in india 2022। अगर आप बाइक लेने का या फिर अपग्रेड करने का प्लान कर रहे हो तो प्लीज़ वेट, क्योंकि कुछ ऐसे Bikes या फिर उनके upgraded models with good features जल्दी ही लॉन्च होने वाले हैं। कुछ ऐसे Bikes जिनका वेट हम लोग कब से कर रहे हैं और ऐसे टोटल पाँच बाइक मैंने लिस्ट के अंदर इंक्लूड किए हैं, जिनका मुझे बहुत से लोगों ने comment किया था या फिर मेरे इंस्टाग्राम पर डीएम किया था या फिर मुझे फेसबुक पर मैसेज करके पूछा था कि ये Bikes कभी लॉन्च होने वाली है। तो मैंने सोचा क्यों नहीं आप लोगों को वीडियो बना के फुल डिटेल में बता दूं कि ये सारी Bikes कब लॉन्च होने वाली है एंड इसके अलावा बाइक की कुछ डिटेल्स भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। फेब एंड में या फिर मार्च में बहुत सी अच्छी Bikes या फिर मैं बोलूँ कि प्रीमियम Bikes जिनका लॉन्च होने का बहुत अच्छा एक्सपेक्टेशन है, खास करके केटीएम की Bikes का जिनका वेट बहुत टाइम से लोग कर रहे हैं। ये वीडियो मैंने मार्च 2022 तक का रखा है, तो जो Bikes लॉन्च कंफर्म है या फिर एक्सपेक्टेड है मार्च 2022 के एंड तक, उन Bikes को मैंने लिस्ट के अंदर ऐड किया है। वेल, ये लिस्ट में से कौन सी बाइक आपको पसंद आई या फिर कौन सी बाइक फ्यूचर में आप अपग्रेड करना या फिर लेना पसंद करोगे, ये मुझे नीचे comment करके बताना। और अगर आप लोगों को कोई भी तरीके का डाउट रहेगा तो आप लोग मुझे मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर मैसेज कर सकते हो। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते और स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। नंबर पाँच, R C three ninety twenty twenty one. R C two hundred and R C one twenty five launch हो गई है और उसके बाद हम सब लोग वेट कर रहे हैं आर सी थ्री नाइन्टी के अपडेटेड मॉडल का। तो अभी ये वेट खत्म होने वाला है और आर सी थ्री नाइन्टी का लेटेस्ट मॉडल की एक्सपेक्ट लॉन्च डेट है 25 फरवरी, मीन्स की बहुत जल्दी। और इसका एक्स शोरूम प्राइस हो सकता है टू लाख एंड सेवेंटी थाउजेंड से लेके टू लाख एंड एटी थाउजेंड के बीच में। जैसे आप लोगों ने देखा था आर सी टू हंड्रेड का कुछ वैसा ही सिमिलर लुक होने वाला है आर सी थ्री नाइन्टी में, बट कलर्स के ऑप्शन थोड़े से डिफरेंट हो सकते हैं। आर सी थ्री नाइन्टी 2021 में केटीएम का ऑल न्यू 373 सीसी का लिक्विड कूल इंजन होने वाला है, जो कि अमेजिंग पावर जनरेट करने वाला है 43.5 bhp and 37 newton metre torque. Bike के अंदर 6 गियर्स होंगे। चेंजेस में फ्यूल टैंक का साइज थोड़ा सा बड़ा होने वाला है 13.7 लीटर्स का, और आर सी थ्री नाइन्टी में स्विचेबल एबीएस का भी ऑप्शन होगा, साथ में कॉर्नरिंग एबीएस का भी, और कॉर्नरिंग ट्रैक्शन कंट्रोल भी होगा, साथ में Bluetooth and TFT instrument cluster भी होगा। बाकी सब ऑलमोस्ट सेम होगा, बट मेरे हिसाब से इंजन का परफॉर्मेंस एकदम से मस्त होने वाला है केटीएम आर सी थ्री नाइन्टी का। अब बात करते हैं नंबर चार के बाइक के बारे में। तो नंबर चार पे है रॉयल एनफील्ड स्क्रैम 411। कब से हम सुन रहे हैं स्क्रैम 411 के बारे में एंड यस फाइनली उसकी लॉन्च डेट भी बहुत ही नज़दीक आ गई है। रॉयल एनफील्ड स्क्रैम 11 लॉन्च हो सकती है मार्च में, मे बी इसके बहुत हद तक चांसेस है 11 मार्च को। रॉयल एनफील्ड की ये एक स्क्रैम्बलर बाइक होगी जिसके अंदर 411 सीसी का air and oil cool engine होगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करेगा 24.2 3 bhp का and 32 newton metre torque देगा। बाइक के अंदर पाँच गियर्स होंगे। फ्रंट टायर हिमालयन से छोटा होगा 19 इंच का और एक्सपेक्टेड प्राइस एक्स शोरूम हो सकता है इसका वन लाख एंड नाइन्टी थाउजेंड से लेके टू लाख एंड फाइव थाउजेंड तक का। एक और चीज़ जो इसके अंदर चेंज हो सकती है और वो ये है कि इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मीटियोर के जैसा होने के बहुत ज़्यादा हद तक चांसेस है। दिखने में मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा ये मॉडल, आप लोगों का क्या ख्याल है मुझे नीचे comment करके बताना। अभी बात करते हैं नंबर तीन के बाइक का, तो नंबर तीन पे है KTM 390 Adventure 2022 का मॉडल। KTM Adventure 390 2022 का मॉडल यूएस में लॉन्च हो चुका है और जल्दी ही इंडिया में भी लॉन्च होने के लिए रेडी है। फरवरी एंड में या फिर मार्च स्टार्टिंग में इसका लॉन्च हो सकता है। प्राइस अभी के हिसाब से ऑलमोस्ट सेम होगा, like three lakh and twenty nine thousand ex showroom, but इसका प्राइस थोड़ा सा ऊपर जाने के भी बहुत हद तक चांसेस है और ये अपने को जब लॉन्च होगा तभी ही पता चलेगा। न्यूज़ के हिसाब से चेंजेस के बारे में बात करते हैं तो चेंजेस में आप लोगों को यहाँ पे न्यू कलर मिल जाएगा। उसके अलावा जो चेंजेस होने वाले हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि कुछ फीचर्स लाइक कि upgraded traction control, street and off road mode इसके अंदर होगा। एल्यूमिनियम के व्हील्स अपग्रेड होने वाले हैं जो कि छः की जगह पे फाइव स्पोक्स वाले होने वाले हैं। बाकी इसमें 373 सीसी का लिक्विड कूल इंजन होगा जो कि पावर प्रोड्यूस करेगा 43 bhp का and 37 newton metre torque. Bike में छह गियर्स होंगे और इसके अंदर fully digital TFT instrument cluster होगा। इसके अंदर क्विक शिफ्टर भी होगा। I am really excited about KTM 390 Adventure 2022 का मॉडल। अभी बात करते हैं नंबर टू के बाइक के बारे में। नंबर दो पे है KTM 490 Adventure। KTM की एक और बाइक है ये, बट ये कुछ अलग है क्योंकि इसके अंदर 490 सीसी का इंजन होने वाला है एंड पावर एंड परफॉर्मेंस भी बहुत ही ज़्यादा अलग हो सकता है। इसका भी बहुत सारे लोग बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसका रीज़न ये है कि मे बी 390 से थोड़ा सा बेटर या फिर बहुत अच्छा हद तक बेटर हो सकता है 490, इसीलिए मार्च में लॉन्च होने के बहुत अच्छे चांसेस है और पॉसिबिलिटीज है कि ADV 390 के साथ ये लॉन्च हो जाए। बट अगर किसी रीज़न के वजह से लॉन्च नहीं हो पाई तो पोस्टपोन हो सकता है जून या फिर जुलाई 2022 में। KTM Adventure 490 का एक्सपेक्टेड प्राइस हो सकता है फोर लाख एक्स शोरूम और इसके अंदर ऑल न्यू 490 सीसी का लिक्विड कूल इंजन होगा। वेल पावर फिगर्स तो फिक्स नहीं है बट हो सकता है कि 55 से लेके 60 bhp तक और 45 से लेके 50 न्यूटन मीटर तक टॉर्क इसके अंदर हो और साथ में इसके अंदर छह गियर्स भी होंगे। एक और बात मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूं कि ये बाइक के अंदर दो सिलेंडर वाला इंजन हो सकता है। फीचर्स ऑलमोस्ट सेम हो सकते हैं ADV 390 के जैसे, बट क्या पता कुछ भी इसके अंदर एडिशनल हो सकता है। खास करके इसका इंजन काफ़ी पंची होगा तो पावर काफ़ी अच्छा आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा।
अब बात करते हैं नंबर एक के बाइक का, तो नंबर एक पे है हस्कवर्ना स्वार्टपिलन 125। हस्कवर्ना की ये स्क्रैम्बलर बाइक है जो कि 125 सीसी इंजन के साथ लॉन्च होने वाली है इंडिया में, क्योंकि एक्चुअली यूरोप में ऑलरेडी ये लॉन्च हो चुकी है एंड इंडिया में कभी भी लॉन्च होने के चांसेस है, खास करके मार्च 2022 में। ये आपके लिए एक बेस्ट बाइक हो सकती है सिटी राइड के लिए, एज वेल एज आप लोगों को अगर ऑफ रोड लेके जाना है तो उसके लिए भी। इसका कॉस्ट हो सकता है one lakh and thirty thousand ex showroom से लेके वन लाख एंड फोर्टी थाउजेंड तक। इसके अंदर ऑल न्यू 125 सीसी का लिक्विड कूल इंजन होगा जो कि पावर प्रोड्यूस कर सकता है 15 BHP and 12 newton metre torque. इसके अंदर छः गियर्स होंगे और इसका वेट हो सकता है 146 केजीज का, जो कि 8 किलो कम है हस्कवर्ना स्वार्टपिलन 250 से। फ्यूल टैंक कैपेसिटी छोटा है 9.5 लीटर्स का। इसके अंदर आप लोगों को ड्यूअल चैनल एबीएस मिलने के बहुत हद तक चांसेस है, बट मे भी हो सकता है कि इंडिया का मॉडल के अंदर सिंगल चैनल एबीएस ही हो। और इसके अंदर डब्ल्यूपी के एपेक्स सस्पेंशन का सेटअप भी होने वाला है। स्वार्टपिलन 125 में आप लोगों को 17 इंचेस के स्पोक व्हील्स मिल जाएंगे और इंडिया के अंदर में भी हो सकता है कि पायरेली के टायर के जगह पे आप लोगों को एमआरएफ के टायर का ऑप्शन हो सकता है ड्यू टू कॉस्ट कटिंग। बाकी लुक स्वार्टपिलन 250 जैसा ही होगा और इसके अंदर ऑल एलईडी मिल जाएगी, मींस कि आप लोगों को LED headlight, LED tail light and साथ में एलईडी सिग्नल इंडिकेटर्स भी मिल जाएंगे। अगर आपको upcoming bikes अप्रैल 2022 का भी लिस्ट चाहिए तो आप लोग मुझे नीचे comment कर सकते हो, मैं आप लोगों के लिए वो भी बना दूंगा। एंड हाँ, मुझे मेरे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पे फॉलो करना मत भूलिएगा। So guys that's it from my side. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया रहेगा तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को कोई भी तरीके का डाउट रहेगा upcoming bikes के बारे में तो आप मुझे नीचे कमेंट्स कर सकते हो, मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर मुझे डीएम या फिर मैसेज कर सकते हो, वहाँ पर मैं आप लोगों का अपना बेस्ट ट्राई करूँगा हेल्प करने के लिए। Thank you so much guys for watching, bye bye and congratulation for your new bike.